ओम शांति। मुरली का तारीख है पंद्रह एक दो हजार उन्नीस। मीठे बच्चे, जैसे बाबा स्वीट का पहाड़ है, ऐसे तुम बच्चों को भी स्वीट बाप और वर्षे को याद कर मोस्ट स्वीट बनना है। प्रभु परमात्मा स्वयं स्वीट का पहाड़ है, भगवान मीठा है, सबसे ज्यादा मीठा स्वयं परमात्मा है। परमात्मा स्वयं स्वीट का पहाड़ है। भगवान स्वीट का पहाड़ होने के कारण हमें सदा स्वीट बनाना चाहते हैं। हम भगवान के बच्चे हैं तो स्वीट बाप और वर्षे को याद कर हमें भी मोस्ट स्वीट बनना है। अभी हमें सदा स्वीट बाबा को याद कर मोस्ट स्वीट बनना है, सबसे ज्यादा मीठा बनना है। अगर हम लोगों को याद करेंगे तो लोगों ने जो हमें दुख दिया है, हमारी निंदा की है, वो बातें याद आ जाएगी तो हम मीठा बनने के बजाय कड़वे बन जाएंगे, हम भी दूसरों को दुख देने वाले बन जाएंगे। इसीलिए लोगों को याद करना छोड़कर मीठे बाबा को याद करना है। जो स्वीट का पहाड़ है उस प्रभु परमात्मा को याद करना है। जितना स्वीट बाबा को याद करेंगे उतना हम स्वीट बन जाएंगे, अर्थात हम सभी को सुख देने वाले सुखदाता के बच्चे बन जाएंगे। और भगवान जो हमें वर्षा दे रहे हैं, भगवान सर्व प्राप्तियों से हमें संपन्न बना रहे हैं, हमें विश्व का मालिक बना रहे हैं, सुख शांति सब कुछ हमें दे रहे हैं। तो भगवान के द्वारा जो हमें सर्व प्राप्ति मिल रही है उस वर्षे को याद करेंगे तो हम अति मीठा बन जाएंगे। इसीलिए बाप और वर्षे को याद कर मोस्ट स्वीट बनना है। प्रश्न, तुम अभी किस विधि से स्वयं को सेव कर अपना सब कुछ सेव कर लेते हो? अभी हमें स्वयं को भी सेव कर लेना है और हमारे पास जो कुछ है उन सभी चीजों को सेव करना है, तो उसके लिए क्या करना है? उत्तर, तुम कहते हो बाबा देह सहित या जो कुछ ककपन है हम अपना सब कुछ आपको देते हैं और आपसे फिर वहां भविष्य में सब कुछ लेंगे।
अभी हम भगवान को कहते हैं, बाबा हमारे पास जो भी देह सहित ककपन है, अर्थात ये देह भी पुराना हो गया है, देह के जो भी चीजें हैं वो भी पुरानी हो गई है, देह की दुनिया भी पुरानी है तो संबंधी भी पुराने हैं। हमारे पास जो भी पुराना ककपन है देह सहित, वो सब हम अभी भगवान के आगे समर्पित कर देते हैं, सब कुछ भगवान को देते हैं और भगवान को कहते हैं, बाबा अभी आप ये सब कुछ ले लो और भविष्य में सतयुग में सब नया बनाकर हमें रिटर्न देना, तो तुम सेफ हो गए। अभी भगवान को सब कुछ अर्पण करना मतलब स्वयं को सेफ कर लेना। तो तुम जैसे सेफ हो गए, अभी स्वयं को सेफ करने के लिए देह सहित सब कुछ भगवान के आगे समर्पण कर देना है, क्योंकि अभी कलयुग का अंतिम समय है, विनाश तो होना ही है। अगर हम तन मन धन सब चीजें भगवान के आगे समर्पण नहीं करेंगे तो विनाश में सब समाप्त हो जाएगा और हमारा कुछ भी नहीं बचेगा। इसीलिए हमारा हर एक चीज को सेव करने के लिए विनाश के पहले परमात्मा के आगे सब सफल करना है। सभी कुछ बाबा की तिजोरी में सेव कर देते हो। हमारे पास जो कुछ भी है वो सब कुछ हम अभी भगवान को देकर भगवान की तिजोरी में हर चीज को सेफ रूप में रख देते हैं। यहाँ शिवबाबा की सेफ्टी बैंक है, भगवान का बैंक सेफ्टी का बैंक है। उस भगवान के बैंक में हर एक चीज सेफ हो जाता है। इसीलिए अभी हम हर एक चीज को भगवान के बैंक में सफल कर रहे हैं, रख रहे हैं। तन मन धन सब भगवान के आगे समर्पित कर रहे हैं। तुम बाबा की सेफ में रहकर अमर बन जाते हो। अभी हम भगवान के रक्षा के नीचे रहकर स्वयं अमर बन जाते हैं, क्योंकि भगवान सारी दुनिया का रक्षक है। उस रक्षक के सहारे में आने से, उस रक्षक के आगे स्वयं को समर्पित करने से भगवान हमें अमर बना देते हैं। तुम काल पर भी विजय पाते हो। भगवान स्वयं कालों का काल है।
उस कालों के काल भगवान के आगे हम समर्पित हो जाएंगे तो भगवान हमें काल से मुक्त कर देते हैं, हमें काल पर विजयी बना देते हैं, अमर बना देते हैं। शिव बाबा के बने तो सेफ हो गए। अभी अगर हम स्वयं को सेफ करना चाहते हैं, स्वयं की रक्षा चाहते हैं, तो हमें शिव बाबा का बच्चा बन जाना है। भगवान के बच्चे बन गए, इसका मतलब है हम स्वयं सेफ हो गए। रक्षक के सहारे में आना मतलब स्वयं सेफ हो जाना है। बाकी ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ करना है। अभी हम भगवान के बच्चे बन गए तो हमारा हर चीज सेफ हो गया, लेकिन सतयुग में ऊंच पद पाने के लिए अभी हमें तीव्र पुरुषार्थ करना है। धारणा के लिए मुख्य सार, फर्स्ट पॉइंट, जितना हो सके अंतर्मुखी हो, शांति में रहना है, जास्ती नहीं बोलना है। अभी हमें आवाज की दुनिया से शांति की दुनिया में जाना है, इसीलिए ज्यादा आवाज में नहीं आना है। बाहर मुखता से मुक्त होकर अंतर्मुखी बनकर मन में स्वयं के साथ स्वयं बात करना है और उस प्रभु परमात्मा के साथ बात करने का प्रयास करना है। सदा स्वयं को शांत स्वरूप आत्मा समझकर शांति में रहने का अभ्यास करना है, क्योंकि अभी हमें शांति धाम जाना है, अशांति नहीं फैलानी है। हम शांति के सागर के संतान हैं, शांति धाम के निवासी हैं, स्वयं शांत स्वरूप आत्मा है, इसीलिए हमें कभी भी अशांति नहीं फैलानी है, किसी के साथ झगड़ा नहीं करना है, बहुत मीठा बोलना है, कोई को दुख नहीं देना है। हम भगवान के संतान हैं, जैसे प्रभु परमात्मा बहुत मीठा है, ऐसे हमें भी बहुत मीठा बनना है। हम जो भी शब्द बोलते हैं, एक एक शब्द बहुत मीठा होना चाहिए। दूसरों को सुख देने वाले शब्द हमारे मुख से निकलना चाहिए। किसी को भी हमें दुख नहीं देना है। हम सुखदाता के संतान हैं, हमें हर आत्मा को सुख देना है, हर आत्मा का दुख दूर करना है, किसी को दुख नहीं देना है, क्रोध नहीं करना है। हम शांति के सागर के संतान, शांत स्वरूप आत्मा है, इसीलिए कभी किसी के ऊपर गुस्सा नहीं करना है।
बाह्यमुखी बन बुद्धि को धक्का नहीं खिलाना है। जितना हम आवाज में आते हैं उतना बुद्धि को धक्का मिलती है, इसीलिए बुद्धि को सेफ रखने के लिए अंतर्मुखी बनना है। सेकंड पॉइंट, परफेक्ट बनने के लिए ईमानदारी से अपनी जांच करनी है कि हमारे में क्या-क्या कमी है, हमारे अंदर कौन सा अवगुण है, उस अवगुण को ईमानदारी से चेक करना है। अगर ईमानदारी से स्वयं को चेक नहीं करेंगे तो अंदर जो अवगुण है वो हमें दिखाई नहीं देगा और हम सर्वगुण संपन्न नहीं बनेंगे। इसीलिए परफेक्ट बनने के लिए स्वयं को स्वयं जांच करके अवगुणों को निकाल देना है। साक्षी हो अपनी चलन को देखना है। स्वयं के चलन को देखते समय साक्षी होकर देखना है, मेरे अंदर क्या-क्या अवगुण है, कौन सा अवगुण मुझे पुरुषार्थ में विघ्न डाल रहा है, उसको चेक करना है। भूतों को भगाने की युक्ति रचनी है। अभी हमें भूतों से मुक्त हो जाना है, भूतों को भगाना है, निर्विकारी बनना है, सर्वगुण संपन्न बनना है। इसीलिए भूतों को भगाने के लिए योग में रहना है। वरदान, महसूसता की शक्ति द्वारा मीठे अनुभव करने वाले सदा शक्तिशाली आत्मा भव। अभी हमें शक्तिशाली आत्मा बनना है। महसूसता की शक्ति द्वारा मीठे अनुभव में स्थित हो जाना है। या महसूसता की शक्ति बहुत मीठे अनुभव कराती है। महसूसता की शक्ति हमें बहुत मीठा अनुभव कराती है। कभी अपने को बाप के नूरे रतन आत्मा अर्थात बाप के नयनों में समाई हुई श्रेष्ठ बिंदु महसूस करो। अभी हमें योग में कभी इस स्थिति का अनुभव करना है कि मैं आत्मा भगवान का नूरे रतन हूँ, मैं आत्मा भगवान की नयनों में समा गई हूँ, मैं आत्मा भगवान के नयनों की बिंदु हूँ, ऐसे महसूस करो। कभी मस्तक पर चमकने वाली मस्तक मणि, कभी मैं आत्मा मस्तक पर चमकने वाली मस्तक मणि हूँ, मैं आत्मा मस्तक के बीच चमक रही हूँ, ऐसे अनुभव में स्वयं को स्थित करना है। कभी अपने को ब्रह्मा बाप के सहयोगी राइट हैंड, ब्रह्मा की भुजाएं महसूस करो। मैं आत्मा ब्रह्मा बाप की राइट हैंड हूँ, मैं ब्रह्मा बाप की सहयोगी भुजा हूँ, ऐसे स्वयं अनुभव करें। कभी अव्यक्त फरिश्ता स्वरूप का अनुभव करो। कभी स्वयं को अव्यक्त वतन के निवासी चमकता हुआ फरिश्ता के रूप में अनुभव करना है। इस महसूसता की शक्ति को बढ़ावो तो शक्तिशाली बन जाएंगे। ऐसे योग में महसूसता की शक्ति को बढ़ाएंगे तो स्वयं शक्तिशाली बन जाएंगे। फिर छोटा सा दाग भी स्पष्ट दिखाई देगा और उसे परिवर्तन कर लेंगे। जब हम शक्तिशाली बनेंगे, हर चीज की महसूसता करेंगे, तब छोटा सा दाग भी हमें स्पष्ट दिखाई देगा और हम स्वयं परिवर्तन हो जाएंगे, उस दाग को मिटा देंगे। स्लोगन, सर्व के दिल की दुआएं लेते चलो तो आपका पुरुषार्थ सहज हो जाएगा। अभी हमें सहज पुरुषार्थी बनने के लिए सर्व का दिल की दुआ लेना है। जितना हम सर्व आत्माओं का दिल की दुआएं प्राप्त करते हैं उतना पुरुषार्थ सहज हो जाएगा। ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए विशेष पुरुषार्थ। जैसे ब्रह्मा बाप ने बीज रूप स्टेज अर्थात पावरफुल स्टेज का विशेष अभ्यास करके पूरे विश्व को सकाश दी। जैसे हम ब्रह्मा बाप को देखते हैं, ब्रह्मा बाप सदा बीज रूप स्टेज में स्थित थे। बीज रूप स्थिति की शक्तिशाली स्थिति में स्थित होकर ब्रह्मा बाप बीज रूप स्थिति में रहकर सारे विश्व को शक्ति की किरणें देते थे। ऐसे फॉलो फादर करो, ऐसे हमें भी ब्रह्मा बाप को फॉलो करना है, क्योंकि यह stage light house might house का कार्य कराती है। अगर हम बीज रूप स्थिति में स्थित होकर सारे वृक्ष को सकाश देंगे तो यह stage light house might house बन जाती है। जैसे बीज द्वारा स्वतः ही सारे वृक्ष को पानी मिल जाता है, ऐसे बीज रूप स्टेज द्वारा ऑटोमेटिकली विश्व को लाइट का पानी मिलेगा। जैसे बीज को पानी डालते हैं तो बीज के द्वारा सारे वृक्ष को पानी मिल जाता है, ऐसे हम बीज रूप स्थिति में स्थित हो जाएंगे तो हमारे बीज रूप स्थिति के द्वारा विश्व को लाइट की पानी मिल जाएगी। अच्छा, ओम शांति।